हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास 12 क्लास 12 एक्सराइज 1.4 एक्सराइज 1.4 के कोस्टन नमबर 1-7 हम कंप्लेट कर चुके हैं आज हम पढ़ेंगे कोस्टन नमबर 8 से 12 क्लास कोस्टन नमबर 8 एक्सराइज 6.4 देखो कोस्टन नमबर 8 क्या है लेट स्टार बीदा बाइनरी ओपरेशन हमी क्या दे रुख है स्टार एक बाइनरी ओपरेशन दे रुख है हम पासजच ऐक्सटार आजाएगागा स्टार एक्सटार एक्सटार यह भी वाइनरी ओपरेशन नफक्या बाद हम फिर हमने b star a किया तो वो भी क्या आजएगा hcf of b and a और किनी भी दो नंबर्स का hcf है जाए फरस्ट को second लिखो या second first लिखो तो hcf दोनों का equal लाएगा तो हम क्या बोल देंगे सुस्ट ओप्रेशन स्टार एज़े कॉम्यूटेटिव नेक्स्ट है हमारे पास second a star b star c अब a star b का मिनिंग क्या है hcf of a and b और फिर star c अब इसका अगर लगा दिया तो it means इन तिन्नों का हमारे पास है hcf of a and b and hcf of c तो हमारे पास इसको हम क्या लिख सकते है hcf of a b and a c तिन्नों का hcf निकाल देंगे दूसरे इसके बाद हमारे पास क्या है दूसरे हमारे पास है a star b bracket b star c अब a star as it is और b star c का मिनिंग क्या है hcf of b and a c तो इसको हमारे लिख देंगे hcf of a and hcf of b and c तो क्या लिख दिया hcf of a b and a c तिन्नों का hcf so the operation is associative क्योंकि यह तीनों का hcf है वो क्या आएगा equal आएगा तो क्या आजेगा operation associative and identity के लिए प्रूव करना कि इसके identity exist होती है तो वन हमारे पास क्या है natural number है one star e और a star one दोनों किसके equal आएगे अगर one का और a का हम निकालते है स्टार तो यह आए जाएगा वन आ जेगा और a का और one का निकालते तो भी one न आएगा क्योंकि दोनों का hcf क्या है one और यह किसके equal निया एक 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 आए तो क्या बोल देनेंगे there does not exist any identity element इसके अंदर कोई भी identity element एक्जिस्टे नहीं करता next है हमारे पास question number 9 let's star भी ये binary operation on the set क्या हूँ और फिर rational numbers as follow हमें क्या हूँ rational number दिया गया और उस पे binary operation लगा रखा है कैसे for which of the binary operation are commutative and which are associative ये पूछ रखा है इनमें से कौन सा number commutative है कौन सा operation और कौन सा associative है first है हमारे पास A star B A star B का meaning दे रखा है A minus B apply करते हैं A star B is equal to क्या आजेगा A minus B और दोनों में से minus common ले लेंगे तो क्या होजेगा B minus A जो कि क्या आजेगा minus B star A के equal आगए ये B minus A इसको हम क्या लिख सकते है B star है तो A star B किसके equal है minus B star A जो की equal नहीं है तो operation star is not a commutative उसके बाद हमें करना है associative A star B bracket star C अब A star B का meaning क्या है A minus B और star C अब star का meaning फिर है कि first में से second को minus करना तो first क्या है A minus B उसमे से second को minus करना है minus C इसको लिखेंगे हम A minus B minus C इसी तरह फिर दूसरा हमारे पास क्या A star bracket B star C A star है जटीज रख लिए और B star C का meaning क्या है B minus C और जब हमने star लगा है तो क्या अगर थे first में से second को minus करते है A minus bracket B minus C open करेंगे A minus B और minus minus plus C अब यह दोनों equal नहीं है नहीं equal है तो क्या बोल देंगे operation star is not a associative next है हमार पास second A star B is equal to A square plus A B square A star B का meaning है A square plus B square और B star A का meaning क्या होगा B square plus A square और दोनों को जब square का सम करेंगे तो equal आएगा तो क्या बोल देंगे operation star is a commutative next है हमार पास A star B bracket star C A star B का meaning क्या है A square plus B square और star C अब जब हम इसको apply करेंगे star को तो क्या करेंगे first का square plus second का square first क्या है A square plus B square का square और plus C का square तो इसको हमने लिख दिया A square plus B square का all square plus C square इसी तरह A star bracket B star C A star quesities रख लिया और इसको हमने open किया B square plus C square फिर जब इस star को open करेंगे तो first का square क्या आजेगा A square plus second का B square plus C square का whole square और ये दोनों equal नहीं है क्योंकि इसमें A और B वाड़ी का square और इसमें B और C का square है तो ये क्या आजेएंगे not a equal not equal है तो operation star is not a associative next है हमारे पास third A star B is equal to A plus AB अब A star B किसके equal है A plus AB दोनों मेंसे A common है लेंगे तो क्या आजेगा 1 plus B इसी तरह फिर B star A B star A का मेनिंग क्या आजेगा first वाड़े को as it is रखते हैं तो उमारे पास B आजेगा आजेगा प्लस B A दोनों मेंसे B common हाजेगा 1 plus A अब ये दोनों equal नहीं है इक्वल नहीं है तो क्या बॉल देंगे operation star is not a commutative next time A star B bracket star C A star B का मेनिंग है A plus AB और star C is equal to अब देखो जब हमने इसके उपर operation लगा है तो first को तो मैं z रखते हैं तो इसमें first क्या है A plus AB प्लस A और B की multiply अब दोनों की multiply लिख देंगे C into A plus A, A B आजाएगा इसी तरह से दूसरा क्या है A star bracket B star C A star को as it is रख लिए B star C का मेनिंग क्या आजाएगा B plus A B C is equal to फिर इस पर apply करते हैं तो first को तो हम as it is रखेंगे A plus A फिर second में हम क्या रखते हैं दोनों की multiply A into B plus A, B C और ये दोनों equal नहीं है equal नहीं है तो क्या बोल देंगे operation star is not a associative next है fourth A star B is equal to A minus B whole square A minus B whole square है तो क्या लिखेंगे A star B is equal to A minus B whole square and B star A क्या आजेगा B minus A का whole square और दोनों का जब हम square open करेंगे तो equal आएगा इसका क्या आजेगा A square plus B square minus 2AB और इसका क्या आजेगा B square plus A square minus 2BA तो दोनों क्या है इकोल है तो क्या बोल देंगे operation star is a commutative next है A star B bracket star C A star B का meaning है A minus B whole square और star is C is equal to अब star apply करेंगे तो A first minus second का square कर देंगे तो first क्या है A minus B का square और minus कर देंगे C का whole square इसी तरह जब दूसरे पर apply किया A star bracket B star C A star is it is रख लिए B star C का meaning क्या B minus C का whole square फिर apply करेंगे तो first का square कर देंगे first हमारे पास क्या है A पूरे का square करना है तो A minus second क्या B minus C का square और पूरे का क्या क्या कर दिया whole square और ये दोनों equal नहीं है तो क्या बोल देंगे operation star is not a associative next है A star B is equal to A B by 4 A star B क्या आजएगा A B by 4 and B star A क्या आजएगा B A by 4 और A B by 4 लिखो या B A by 4 लिखो दोनों equal आएंगे तो क्या बोल देंगे operation star is a commutative next है A star B bracket star C A star B का मीनिंग क्या आजएगा A B by 4 star C जब हमने इस पे C apply किया तो क्या है कि दोनों की multiply by 4 आना है तो दोनों के operation जिन पे है क्या आजएगा A B by 4 multiply C और पूरे की divide में 4 अब इसके कर देंगे A B C आजएगा और 4 4 जहाँ 16 दूसरे पे apply किया A star bracket B star C A star is it is और B star C क्या आजएगा B C by 4 जब हमने इसके उपर apply किया तो क्या आजएगा A multiply B C by 4 divided by 4 तो यह आजएगा A B C divided by 4 4 जा 16 यह दोनों equal है तो क्या बोल दिंगे operation star is a associative next है हमारे पास 6th 6th में क्या दे रखा है A star B is equal to A B का A B square A star B का है A B square and B star A क्या करेंगे first वाले को तो as it is रखते है second का square करना है तो अब B star A कर देंगे तो B as it is रहेगा और A का square होगा पर यहाँ A B का square है यहाँ B A का square है तो क्या बोल देंगे A star B not equal to B star A so operation star is not a commutative next है A star B bracket star C A star B का meaning लिखेंगे A B square star C is equal to अब क्या करेंगे first को as it is यह तो as it is रहेगा और into में क्या करते है second का square तो क्या लिख देंगे A B square is C square इसी तरह A star bracket B star C A star B star C को क्या लिखेंगे B C का square is equal to अब जब इसके उपर अप्लाई करेंगे तो first को तो में जब इस रखना और second का square B C square का square कर देंगे यह आजएगा A B square और C की power 4 हो जाएगी यह दुनों equal नहीं है equal नहीं है तो क्या बोल देंगे operation star is not a associative कि जो operation star वो associative नहीं है next हमारे पास क्या है question number 10 question number 10 में आपको दे रखा show that none of the operations given about the identity जो आपको question number 9 में आपको operations दे रखी है उन operations पे उमें बतारना है कि कोई भी operation के identity को satisfy करता है यह नहीं first हमारे पास क्या है A star identity identity पे apply करना है सभी को तो A star identity और इसका meaning क्या है A minus 1 लेकिन A minus 1 है वो कभी भी A के equal नहीं आ सकता ठीक है not equal to A और जब भी identity applicable होगी तो हमारे पास वापिस A के equal आना चीए next है A star identity A star identity लगाएंगे तो second का meaning क्या था कि A square minus B square तो A square minus identity square और वो कभी भी A के equal नहीं आ सकता तो not equal to A इस पे भी applicable नहीं है identity थर्ड है A star identity इसका meaning क्या था A plus A identity और ये भी A के equal नहीं आएगा तो not satisfied next है fourth A star identity इसका meaning क्या है A minus identity का whole square ये भी A के equal नहीं आएगा उसके बाद है A identity I is equal to A I by 4 ये भी A के equal नहीं आएगा क्योंकि by में 4 आ गया और next है A star identity इसका meaning क्या था A B का square तो A और B हमार पास के identity का square और A identity का square है वो आप इसके equal नहीं है सकता तो क्या बोल देंगे so none of the operation given above as a identity उपर जो operation दे रखे हैं उसमें से किसी की भी identity नहीं है next है question number 11 let A is equal to N cross A A हमार पास कोई भी set है natural to natural के लिए and star with the binary operation और star binary operation है on A A पर define by A B A B अब मार पास एक element है star C D जब इसके उपर हम apply करते हैं तो A plus C, B plus D यह ऐसे apply होगा show that star is commutative and associative find the identity element for star on A if any अगर कोई है तो वो identity element है find करो let A is equal to N cross N N से N पर हमार पास identity set दे रखा है and star is a binary operation define on A कैसे कर रखा है A और B A, B star C, D जब इसके apply करते हैं तो क्या आएगा A plus C और B plus D लेकिन जब हम इसको change करते हैं change करते हैं तो क्या आजएगा change करने के बाद यह क्या आजएगा star D लिख देंगे क्योंकि first है इन दोनों का first ले रहे हैं तो यह जो है C plus A यह C और इदर क्या आजएगा A आजएगा इस तरह से इसका first इसका second तो यह क्या आजएगा C, D star A, B और जब हमार पास यह दोनों equal हैं तो क्या बॉल देंगे operation is a commutative next है हमारे पास on A, B star C, D और पूरे bracket close और star E, F अब इसका meaning क्या था कि A plus C, B plus D और star लगा देंगे E, F पर जब इसके उपर हमने लगा तो क्या रखा है इसके अंदर हमारे पास condition थी कि इसका first और इसका first है वही condition इसमें लगेगी इसके first में plus कर देंगे इसकी first है A plus C plus E और दूसरा क्या आएगा B plus D plus F आजाएगा दूसरा अप्लाई किया A, B bracket C, D star E, F A, B, Z रहेगा इस पर star operation लगा है तो C plus E आजाएगा C plus E, D plus E इसके उपर apply करेंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा कि इसका first और इसका first की plus करेंगे A plus C plus E और दूसरा क्या आजाएगा B plus D plus E F आजाएगा अब देखो ये दोनों क्या होगे equal होगे तो क्या बोल देंगे operation star is a associative क्या operation star वो कैसा है associative है अब हमारे पास identity के लिए बोल रखा था तो देखो कैसे करते हैं let the identity function be E F हमने एक identity function मान लिया E F then अगर E F identity function है तो A B star E F क्या आना चाहिए A plus E और कॉमा लगा दिया B plus F आना चाहिए for identity function A एक function identity function A के लिए जब apply करते हैं तो इसका में link क्या है A plus E किसके equal आजाएगा E के जब हमारे पास ये दुनों equal कब होंगे जब E हमारा क्या होता है 0 अगर E 0 के equal है तब हमारे पास A is equal to A plus E आएगा and 4 इसी तरह इसको कर देंगे B plus F वो B के equal आएगा कब जब F क्या आजाएगा 0 और 0 है वो हमारे पास कैसा है वो natural number में नहीं है तो क्या बहुल देंगे So identity element does not exist Next है हमारे पास question number 12 state the statements are true or false आपको ये statement दे गई है true or false से ही बताना है first for any arbitrary binary operation star on a set n a star a is equal to a all a belongs to n अब हम अप्लाई करना है देखो star being a binary operation star एक binary operation है on n पर is defined तो हम define करेंगे a star a is equal to a और all a belongs to n hence operation star is not defined so the given statement is false कोई भी इसमें applicable नहीं हो सकता है क्योंकि a star 1 निकान लेंगे तब भी हमारे पास a के equal नहीं आएगा तो इसलिए हम क्या बोल देंगे कि हमारे पास false है इसके लिए कोई भी operation define नहीं हो सकता next है हमारे पास if star is a commutative अगर हमारे पास star commutative है binary operation on a n binary operation किस पर है n पर then a star b star b is equal to c star b star a अब इसको equal प्रूव करना है कैसे देखो star b गे binary operation अगर star एक binary operation है तो हमें क्या प्रूव करना है c star b is equal to आजए किसके b star a c के equal आजए यहाँ पे आएगा c तो क्या आजए b star c और c star b दोनों equal आजए तो हमारे पास a तो as it is आजएगा star पे अब c star b star a is equal to किसके equal आजए b star c star a के equal आजए और वो किसके equal है a star b star a c की इन दोनों में back में कर दिया तो यह आगे भी आ सकता है kya star b star c तो क्या बोल देंगे तो अगर हम इसको आगे से लगाए या पीछे से लगाए दोनों में equality आणी है तो क्या बोल देंगे statement अगो कैसी हमारे पास है true next हमारे पास question number 13 consider a binary operation star on n define as a star b is equal to a cube plus b cube choose the correct answer a star b का meaning क्या a cube plus b cube अब में बताना है किसके अंदर कौन सा operation और कैसे satisfy रहा है b star यह निकालेंगे तो क्या आजएगा b cube plus a cube अब देखो इन दो यह दोनों equal आएंगे तो क्या हो जाएगा star is a commutative उसके बाद हम associative देखते है a star b bracket star c इसको करेंगे a star इसको as it is कर लेंगे तो हमारे पास क्या आजएगा a star a cube plus b cube यह मैंने अलग से लिख रखा है इसको ऐसे लिखेंगे a star b star c यहाँ पर नहीं आएगे bracket a star b star c तो a star as it is रहेगा इसको हम क्या लिख देंगे c cube plus a b cube इससे equal to जब हमने इसके उपर भी star applicable कर दिया तो first का cube plus a second का cube लिख देंगे c cube plus a b cube आ जाएगा इसी तरह से a star b bracket star c इसका मिनिक्या है a cube plus b cube और star c अब इसको लिखेंगे तो क्या लिखेंगे इस पर star लगा दिया तो first का cube a cube plus b cube का whole cube और plus a c का cube यह देखो यह दोनों तो equal नहीं है नहीं है equal तो क्या बोल देंगे so a star b bracket star c not equal to a star bracket a star c के अब यह दोनों equal नहीं है तो क्या होजएगा not associative operation star is not associative तो यह हमार पास option number b है जिसके अंदर function commutative है बट associative नहीं है तो क्या बोल देंगे option b is true यह थी हमार पास exercise 1.4 ओके थैंक यू